मैंने तो किसी को नहीं बताय था कि कोट मेरेज करने जा रहा हूं लेकिन रास्ते में ही पुलिस ने मुझे पकर लिया कैसे मालूम नहीं चला क्या मैं अपने अधार से नया मुबाईल नंबर ले सकता हूँ, क्या सेम मुबाईल में नया सीम काड यूज कर सकता हूँ या कोई दूसरा मुबाईल लेना परेगा जिसमें नया सीम लगाऊं और यूज करो नमस्कार मैं हूँ एड्वोकेट सुभाद सिंग और इस वीडियो में इनी सब सवालों और प्रॉब्लम्स के बारे में बात करेंगे एक सवाल जो बहुत जादा पूछा जाता है वो यह कि जब कभी भी हम कोर्ट मैरेज करने के लिए जाते हैं तो naturally पुलीस जो ट्रैक करेंगे जब लरकी के घरवाले पुलीस थाने जाएंगे और complaint करेंगे तो जो complaint के बाद से जब पुलीस ट्रैक करेंगे तो मेरा जो mobile नमबर है उसी के through ट्रैक करेंगे तो क्या हम पकरे जा सकते हैं हमें नया नमबर कैसे लेना चाहिए क्या प्रोसेस होना चाहिए सब कुछ मैं आपको बताऊंगा उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि अगर आपको court marriage करना है और court marriage से सम्मन्दित कोई भी query करनी है तो आप हमारे help line number डबल डबल जिरो ट्रिपल फोर ट्रिपल फाइब पर सुबह नौ बज़े से लेके शाम को आठ बज़े तक कॉल कर सकते हैं और सभी तरह के सवालों को free of cost पूछ सकते हैं अब सबसे बड़ा चीज ये है कि जब आप court marriage करने के लिए जाएं तो आपको कोई असुविधा ना हो कोई दिक्कत ना हो इस वीडियो में फोकस करूँगा कि पुलिस आपको ना परिशान करें देखे आम तोर से जब भी हम court marriage के लिए जाते हैं तो लर्की के घरवाले जब थाने जाते हैं शिकायत करने के लिए तो कोई ये नहीं कहता कि मेरी बेटी उस लर्के से प्यार करती है और उसके साथ भाग गई है शादी करने के लिए कोई ये शिकायत नहीं करता सभी लोग ये शिकायत करते हैं कि मेरी बेटी को बहला फुसला करके ये लर्का लेकर भाग गया कोई पैरेंट्स तो ये भी कहतेते हैं कि व suic करके समान चूरी करके ले गई है कुछ parents तो ये भी कह देते हैं कि वो उसके साथ rape कर सकते हैं जान से मार सकते हैं अरग-अरग तरीके से दबाव बनाने की कोशिश करती है तो ऐसे में पुलिस जो सबसे पहला काम करती है वो ये करती है कि आपके मुबाइल नंबर को ट्रैक पे लगाती है ताकि आपका लाइव लोकेशन मिल सके तो इसलिए सेफटी पॉइंट व्यू से यही रहता है कि जब तक आपका कोर्ट मैरेज ना हो जाए तब तक आपका मुबाइल नंबर जो नोन है जो आपके घर वाले लरकी के घर वाले जानते हैं उसको बंद रखा जाए जब आप कोर्ट मैरेज कर लो उसके बाद से वो नंबर ओपन करो सब को बताओ कि आपने कोर्ट मैरेज कर लिया लेकिन इस बीच में अब आपको नंबर लेना है तो क्या आप अपने अधार से कोई नया मुबाइल नंबर लेंगे तो क्या पुलीस को मालूम चल जाएगा बिल्कुल पता चल सकता है अगर आप अपने अधार से, सेम अधार से अगर आप कोई number लेते हैं नया mobile number भी लेते हैं तो police ये पता कर सकती है कि कोई number issue हुआ है या नहीं हुआ है और कौन सा mobile number है दूसरा चीज़ ये है कि अगर आप same phone में कोई नया number लगा के रखते हैं तो क्या ये पता चल सकता है कि नहीं चल सकता है ये भी है ये भी पता चल सकता है कि same phone में नया mobile number भी अगर आप use करेंगे तो भी पता चल जाता है अब एक तीसरा प्रशन उठता है कि क्या और भी कोई method है जिसके through police पता लगा सकती है कि आपने आपका live location क्या है और आप कहां पर गए हो तो एक और तरीका है कि जो भी transactions bank के through होता है उसके through भी पता कर सकती है police कि आपने किसको transaction किया है कितना transaction किया है और कहां से transaction किया है इसके through भी police पता लगा सकती है लेकिन बचने का उपाए क्या है? सबसे पहली चीज़ है कि देखे पुलीस नॉर्मली क्या होता है ना जब हम ट्रैकिंग के लिए जाते हैं पुलीस को ट्रैक करना होता है तो उसमें पर्मीशन लेना पड़ता है जैसे मान लीजिए कि केवल ये पता करना है कि लाइव लोकेशन क्या है ये इजी है, मिल जाता है इसमें कोई दिक्कत दें अब ये पता करना है कि अधार से, इस अधार से और कौन-कौन से मुबाइल नमबर इशू है ये थोड़ा difficult process है, इसको करने में पुलिस को जादा time लगता है और अगर ये पता करना हो कि बैंक अकाउंट से कितना transaction हुआ और कहां transaction हुआ है इसको भी पता करने में थोड़ा मुश्किल होता है, लेकिन cyber crime चुकि बहुत होता है तो पुलिस को access दे दिया गया है, ताकि वो quickly मालूम कर सके तो सबसे safe ये रहता है, कि आपके पास ऐसा mobile number हो, जो किसी और के अधार number से हो और दूसरी चीज, कि आप उस personal number से, जो आपको नया मिला हुआ है आप जिस किसी से भी शादी कर रहे हैं, मान लीजे, लीज इंडिया में ही कर रहे हैं तो आप उस number से contact किजिए, जो आपने नया लिया हुआ है, टाकि आपकी safety रहे और same phone में अगर नहीं use करके, किसी दूसरे phone में use करेंगे, तो ज़्यादा better होगा हाला कि जब तक police पता लगाएगी, तब तक आपकी court marriage हो चुकी होगी और आप खुदी police को inform कर देंगे, कि भाई हमने शादी कर लिया, police आपका कुछ भी नहीं भी कर पाएगी क्योंकि ये आपका fundamental right है, और आप ऐसा कर सकते हैं तो सबसे बरी बात ये है, कि अगर आपके लिए सुविधा हो, तो आप इन तीनों चीजों का ध्यान रख लें और अगर आप ना कर पाएं, तो at least नया number तो ले ही लें, अपने अधार से भी लेंगे, तो चलेगा क्योंकि इसको भी track करने में टाइम लेगा और तब तक court marriage हो गया रहेगा Thank you so much for watching this video, thank you so much